गुड मार्निंग स्टुडेंट यह विल डिस्कस एक्ससाइज 7.1 कोईशियन नमबर 1 कॉम्टिट दफोल इस्टेटमेंट तो लाइन सेग्मेंट्स आर कॉंग्रेंट इफ दी हैव सेम लेंथ ओके स्टुडेंट्स दो लाइन सेग्मेंट्स तभी कॉंग्रेंट्स हो सकती है यानि कभी तभी एकोल हो सकते है जब उनका लेंथ जो है वो सेम हो that means उनका मेजर्मेंट्स सेम हो यानि अगर एक हमने 5 संटीमेटर ड्रॉ की है तो दूसरी लाइन भी कितनी होनी चाहिए 5 संटीमेटर की ही लाइन होनी चाहिए पार्ट बी एमंग तू कॉंगरेंट एंगल वन हैसमेजर्टीमेटर ड्रॉ के लिए ट्रॉ के लिए अगर एक लिए तो दूसरा भी सेवंटी ओगा व्न व्न वी राइट एंगल एक लिए ओड़ अगल बी वे अक्वेडर ही लिए पार्ट बी एक्वेड एक्वित धून जो मिजर्मेंट एक का है वही मिजर्मेंट बी का भी होगा ओके नाव कॉशिए नमबर टू गिव एनी टू रियल लाइफ एक्जामपल्स फॉर दा कॉंगरेंट शेप ओके तो कॉंगरेंट शेप के तो बहुत सारे एक्जामपल हो सकते हैं फर्स नम ले चकते हैं टू फुट बाल्स देन टू मैथमेटिक्स बोग आफ स्टेंडर्स सेवन सेवन ख्लास की दो मैथमेटिक्स की बुक ले लीजे उनका मेजरमेंट चेक करिए दनों का क्या होगा सेम होगा तो वो क्या कराएंगी कॉंगरेंट्स ओके नव पूशियन न कि Темू सीपोंडेंश ऐगर यह लेजर्सिंगे और दो दूसरा जुण में क्या होगा दिया है उससे हम लिखेंगे ABC Correspondence to FED अब हम लोग Correspondence Part इसी में से Find Out कर सकते हैं Angle A और Angle F Correspondence Part means इसमें जो Angle है वो Angle इसमें कौन सा होगा उसका Value तो अगर इसमें A है तो उसके According दूसरे ट्रेंगल में कौन सा होगा F अगर इसमें B है तो इसमें E इसमें अगर हमाँ पास C है तो इसमें D यानि यही सम निकाल सकते हैं Angle A, Angle F Angle B, Angle E Angle C, Angle D Correspondence में हमने यहाँ लिखा Angle A का Correspondence F है B का Correspondence E है C का Correspondence D है Same as Line Segment की बात करें तो A, B यहाँ पर हम ध्यान से लिखेंगे A, B A, B का कौन होगा F, E इसी तरह B, C B, C का कौन है E, D और A, C A, C का कौन है F, D यहनि A, B का Correspondence According to this F, E हुआ इसी तरह अगर B, C देखें तो B, C का E, D होगा और फिर A, C A, C तो इसमें क्या हुआ F, D Okay Now, Question No. 4 If Triangle D, E, F Congredent to Triangle B, C, A Write the parts Of Triangle B, C, A That Correspondence to Angle E, E, F F, and D, F Okay, Question तो first हमें क्या लिखना है यह दो Triangle's draw करना है According to this Triangle हमें उसके Correspondence Parts लिखना है Okay So, first we draw these two Triangle's And write its Correspondence Triangle D, E, F Correspondence to P, C, A अब अगर हम यहां से देखें तो D का Correspondence भी है E का C है और F का E है Question में उसे पूचा है Angle E का Correspondence तो E यहां पे Middle में है तो इसमें कहा है Middle में क्या है C तो E का Correspondence कौन हुआ C इस तरह E, F E, F का Correspondence कौन हुआ C है Line Segment E, F है तो E, F का कौन हुआ C है इसी तरह F Angle F का Correspondence A और T F का Correspondence कौन होगा BA ओके शुट तो यहां पे आपका Question No.4 Finish हो जाता है और Exercise 7.1 भी Finish हो जाती है Thank you